चलिए वेटिंग वेटेज वाले की बात करेंगे अब। चलिए एक बार और फॉर्मेट बनाइए। नोटिंग आपको पीडीएफ मिलेगा आज सारे बच्चों को। फॉर्मेट जो मैं बोल रहा हूं ना बनाइए, ये देखूंगा मैं। कुछ बच्चे सेमेस्टर फोर में कहते हैं कि सर ये तो पहले करा था हमने सेमेस्टर वन में, क्या सेम वही है ये? तो मैं कहता हूं जी बिल्कुल सेम वही है, बस इसका एक सेकंड पार्ट है वो एक्सटेंशन हो जाता है, मतलब वो तो टॉपिक ही अलग हो जाता है।
बिल्कुल क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए मिलेंगे डेफिनेटली, ऐसा नहीं है कि नहीं मिलेगा, क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए भी मिलने वाला है। अब करेंगे weighted average से। अब जो करने वाले हैं वो है weighted average. कहानी वही, सवाल वही। अब weighted average में देखना क्या होगा, लीफो और फीफो से बिल्कुल अलग होता है हमारा weighted average. जैन वन में हमने रिसीव किए हजार यूनिट, फर्स्ट जैन को हमने रिसीव किए हजार यूनिट और बैलेंस में भी बचा एक हजार यूनिट, बैलेंस में भी आएगा। फिर से हमने जैन टेन में खरीदा हमने दो सौ साठ यूनिट, ध्यान दीजिएगा दस जैन को फिर से रिसीव दो सौ साठ unit, one rupees zero five, two seventy three. अब बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, फर्क यहां आएगा। अब हमें एवरेज करना है, यानी ना तो लीफो चलेगा ना तो फीफो चलेगा। लीफो फीफो में हम हर स्टॉक को अलग अलग इसलिए लिख के चलते थे क्योंकि हमें प्राइसिंग ये देखना था कि पुराने वाले को पहले बेचना है या फिर नए वाले को बाद में बेचना है, ऐसे करके चलते थे। अब यहाँ पे ऐसा नहीं है भैया, जो एवरेज प्राइस आएगा बेच दो। तो सबसे पहले जो अब यूनिट होने वाला है ना, बिल्कुल ध्यान से देखना, एक हजार और दो सौ साठ, तो पहली बात तो बारह सौ साठ, यानी यहाँ पे ये नहीं पता चलने वाला कि कौन सा यूनिट कितने रुपए में खरीदा गया था। ऑल्दो आप यहां से तो पता कर सकते हो, लेकिन इस बैलेंस से नहीं पता चलेगा। लेकिन पिछले वाले सवाल में देखो तो बैलेंस से एक और ईच एंड एवरीथिंग पता चलता था, ये इतने का खरीदा गया, ये इतने का खरीदा गया। लेकिन इस वाले में ऐसा नहीं पता चलेगा, मिक्स हो गया। और अब क्या होगा, पहले हमारे दो सौ तिहत्तर थे, अब हमारे हजार हैं, तो पहले दो सौ तिहत्तर और हजार, तो ये हो जाएगा बारह सौ तिहत्तर। यानी जिस तरीके से यूनिट जुड़ा है वैसे ही प्राइस भी जुड़ जाएगा, पहली बात। यानी यूनिट को भी जोड़ेंगे और प्राइस को भी जोड़ेंगे। इसके बाद क्या होने वाला है, इसके बाद हम डिवाइड कर देंगे सर इन दोनों के बीच में। डिवाइड जब करेंगे तो क्या आएगा, यानी 1273 को डिवाइड कर देंगे 1260 से, 1273 को डिवाइड कर देंगे 1260 से, तो एक यूनिक रेट हमें पता चलेगा सर। और रेट क्या पता चला हमें, 1.01, ये रेट आया हमारे पास निकल के। पहले देखो, अब ये रेट ना इशू में आपको रिसीव में कहीं भी नहीं मिलेगा ना, तो 1 है और यहाँ पे 1.5 है, तो यहाँ पे क्या आया हमारा 1.0। मल्टीप्लाई करोगे ना तो हमेशा सेम आ जाएगा। हाँ मैं कहूँगा अगर आप शायद मल्टीप्लाई करोगे ना तो कुछ का फर्क आ सकता है, रीजन बीइंग कि फ्रिक्शन वाले पॉइंट को हमने छोड़ दिया, तो उसकी टेंशन मत लेना सर, गुणा करने पे तो आ ही नहीं रहा। 2 4 5 रुपए का फर्क रहेगा, वो ओके है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। पहला डिफरेंस आपको दिख गया। फिर से हमने क्या खरीदा, अरे इशू कर दिया। फिर से हमने क्या करा, इशू कर दिया। जैसे ही हमने इशू किया, अब देखिएगा इशू में कब करा सर इशू हमने, 20 तारीख को, 20 जैन को। सर इशू कितने यूनिट किए हैं सर, यूनिट मैंने 700। अब देखो टेंशन ही नहीं है सर, 700 लिखा और रेट 1.01 लिखा, ध्यान दीजिएगा। अब मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितना आ रहा है, 760, 707, 707। पहले यहाँ देखिए, लीफो और फीफो इंपैक्टेड होता है इशू वाले कॉलम में, एवरेज इंपैक्टेड होता है बैलेंस वाले कॉलम में। दोनों में फर्क समझ में आ रहा है आपको सर? अब बैलेंस कैसे निकालेंगे, बैलेंस में 700 में से निकल गया तो सीधा क्या लिखोगे, 560, कितने वाला, 1.01। अब मैं ये नहीं कहूँगा इसको मल्टीप्लाई करो, फिर मिसमैच हो जाएगा। आप इन दोनों को डिफरेंस लो, कितने आएँगे, 1273 माइनस 707, 566 का आएगा। ऑल्दो आप मल्टीप्लाई करोगे ना तो क्या आ रहा है मल्टीप्लाई करने के बाद दे बताना, 0.4 का डिफरेंस आ रहा है। तो भाई 1 से 5 10 10 रुपए तक का डिफरेंस इसमें वैलिड है, आएगा इसमें डिफरेंस आपका कई बार। चलिए अगले पॉइंट पे चलें। जैन 21 रिसीव 400 यूनिट, अब फिर से रिसीव कर लिया 21 जैन को। जब आपने रिसीव कर लिया 400 यूनिट, 400 यूनिट कितने वाला? पॉइंट वन फाइव, यानी अब देखो बदलाव यहां फिर बदल जाएगा सर, 560 और 400 सीधा आएगा आपका 900। अब रेट को भी जोड़ेंगे हम, 566 और 460 कितने होंगे? 566 और 460 प्लस करके बताइए, 1026। अब नया रेट आपको बताना है, कैसे बनाओगे रेट? इस 1026 को डिवाइड कर दोगे 960 से, कित क्या आ रहा है रेट हमारा? 1.06। सिर्फ 7 ले सकते हो, मैंने कहा पॉइंट का फर्क चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगले पॉइंट पे चलते हैं, बाईस, बाईस में रिसीव, अगेन रिसीव्ड हुए कितने, कितने रुपए, कितने रुपए का? अब बैलेंस बताइए, मैं बैलेंस नहीं बताऊंगा आपको, बैलेंस का रेट मैं सभी से पूछना चाहूंगा, जितने बच्चे भी लाइव में हैं, जितने भी बच्चे लाइव में हैं सभी बताएंगे बैलेंस का रेट क्या है, और ऑफलाइन जो बैठे हैं वो भी बताएं बैलेंस का रेट क्या है। वन पॉइंट एक आंसर आया 1.22, 1.11, देखते हैं और बच्चों का क्या रहता है। 1.11, भाई 11 तो लाइन लग गई बच्चों की। 1.11, सभी बच्चे 1.11 वाले हैं यहाँ पे। चेक कर लेते हैं कैसे निकलेगा सर। 960 और 300, 1260, 375 और 1026, 1401 डिवाइड करेंगे तो, तो सर ये सवाल बिल्कुल जिसने भी 1.11 बोला उसका आंसर, जिसका आया भी ठीक है उनका आंसर। चलिए इसको ऊपर कर दें, अरे ये लीजिए, देखिए यहां देखने की कोई आवश्यकता है नहीं, इसलिए मैंने इसको यहां लिख दिया। सिर्फ सवाल ही तो देखना है, इसे ऊपर लेयर पे ले आए, टॉप लेयर पे, बात खत्म। यानी मुझे ना कई बार ना ये वाला आसान भी लगता है, लेकिन अगर आपके एग्जाम में कैलकुलेटर छीन लिया जाए तो हालत खराब हो जाएगी इस वाले में, ठीक है ना। पहले वाला लीफो फीफो तो चलेगा, लेकिन इस वाले में कैलकुलेटर ले लेना तो फिर मुश्किल है, क्योंकि हर बार हमें रेट निकालना है फिर मल्टीप्लाई करना है, वो दिक्कत रहेगा। चलिए सर हम आ गए जैन 22 के बाद जैन 23 की बात करते हैं। जैन 23 में इशू किए 600 यूनिट, ये बड़ा मजा आता है इसमें इशू करने में। इशू किए बड़ा मजा, सी कितने किए कुछ सोचना ही नहीं है, 620, लास्ट वाला रेट उठा के फटाफट कितने आएँगे, 688 लिख देते हैं, पॉइंट टू हटाते हैं। अब बैलेंस निकालने में इसमें थोड़ा सा है, 1260 में से 620 माइनस करेंगे, 1260 में से 620, क्योंकि ये भी क्वांटिटी है, 640, 1.11, इसके डिफरेंस लेके कर लेंगे, ये वाला और 1401 के बीच का डिफरेंस सात सौ, सात सौ बारह। देखो इसका नाम जब आता है ना 13, चलो 12 कर दिया, 13 आएगा। चलो फिर से इशू सर, फिर से इशू, इशू के अंदर तो मजा ही कुछ और है। अब कितने इशू करें, 240, 1.11, बताइए 266, बचे कितने, माइनस कर दो, 444 बच रहे हैं, क्या बच रहे हैं, मैंने तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दिया, आप बताइए एक बार। सैंतालीस, 3 रुपए का फर्क आ रहा है सर। अगला 25 तारीख क्या करा है, रिसीव, रिसीव वाला थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, 501.1, 550, बैलेंस को निकालते हैं सर, बैलेंस निकालते हैं 400 और 500 तो 900, और 550 और 447 कितने होंगे, नौ सौ संताव, ninety seven, nine nine three seven rate आपको निकालना है। बच्चों ने निकाल भी दिए क्या, कितने आ रहे हैं रेट, one point one zero, one point one zero.
चलिए अगले पॉइंट पे आ जाते हैं, जैन 25 के 25 कर लिया ना, हाँ जैन 26। अब ये कम जगह भी कम ले रहा है, मैं देख रहा हूं यहाँ पे, है ना, वहां पे छोटा भी करना पड़ा, यहाँ तो जगह बच गया उल्टा। तो इशू में कितने कर रहे हो सर? 380, ये रहा 380, 1.10, कितने होंगे? 418। अब माइनस कर दो 380, कितने बचेंगे? 900 में से 380 गए तो 520, 1.10 कितने बने? 579। अगेन आपसे इसमें पूछा जाए क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू बताइए तो 579। यूनिट में बदलाव नहीं होगा। यूनिट देखो आप तीनों का चेक करते हैं। पहले वाले यूनिट में कितना आ रहा था? 575 आ रहा था रुपए। दूसरे वाले में जी आया हमारा 532 और तीसरे वाले में, तो तीनों में रेट क्या हो जाता है क्लोजिंग का? अलग हो जाता है। तीनों में आपका कॉस्ट ऑफ सेल्स अलग हो जाएगा, तीनों के अंदर आपका आ, प्रॉफिट वगैरह कुछ निकालने को बोला जाए तो वो सब अलग हो जाएगा। अब ये बताना ये हम कौन सा सिस्टम फॉलो कर रहे हैं, पीरियोडिक या परपेचुअल? परपेचुअल सिस्टम। ये वाला जो कर रहे हैं ना ये परपेचुअल सिस्टम है, क्योंकि हम डेली बेसिस पे काम चल रहा है। देखो ना 21 22 23, पीरियोडिक में तो हफ्ते में एक बार, महीने में एक बार ऐसे एंट्री होता है पीरियोडिक में तो आपका जितने भी हैं, ये भी आपका परपेचुअल है, ये भी आपका परपेचुअल, पीरियोडिक भी अभी करके दिखाऊंगा मैं आपको, उतना चलेगा, मतलब ऐसा तो नहीं है, बाकी फ्रिक्वेंटली है। पीरियोडिक में तो एक दिन बांध देगा, 1 7 14 ऐसे, तो वो पीरियोडिक हो गया, मतलब फिक्स इंटरवल रहेगा। यहाँ पे इंटरवल ऐसा कोई फिक्स नहीं है, कई बार मान लेते हैं कोई छुट्टी उट्टी हो गई होगी तो इसलिए ऐसा कर दिया इसने, अदरवाइज आपका ये परपेचुअल ही रहेगा। चलिए यहां तक बताइए किसी को कोई डाउट?